Hello students, welcome to ARTI EDUCATION WORLD. Dear students, इस वीडियो में हम आपकी कक्षा छः की गणित की जो worksheet नंबर तीन आई है और जिसकी तिथि है 22 सितंबर 2020, उसको पढ़ेंगे, उसको समझेंगे अच्छे से और उसमें क्या-क्या हमें करने को दिया है वो सब कुछ करेंगे। देखिए, सबसे पहले तो हम आपको ये पता ही है, आपको यहाँ पे अपना नाम लिखना है, विद्यार्थी यानी कि आपका नाम, कक्षा अध्यापक यानी कि अपने क्लास टीचर का नाम। लेकिन बच्चों, अगर आप, क्योंकि ये सब्जेक्ट की worksheet है गणित की, तो आप अपने गणित के जो सब्जेक्ट टीचर हैं, जो विषय अध्यापक हैं, उनका नाम लिखेंगे तो ज़्यादा अच्छा होगा। चलिए आप करते हैं, लेते हैं थोड़ी संख्याओं की जानकारी। हरप्रीत के पास एक, रहीम के पास दो, रेखा के पास तीन और राखी के पास चार कंचे हैं। आप देख रहे हो ना कितने सुंदर सुंदर कंचे हैं। देखो, ये है हरप्रीत का, ये रहीम के दो कंचे, ये रेखा के पास तीन कंचे और ये राखी के चार कंचे हैं। अब हमें कंचों की कुल संख्या बतानी है। कुल संख्या यानी कि सबका टोटल। टोटल का मतलब होता है कुल, सबको मिलाकर बताना है। तो चलो सबको मिला लेते हैं। तो एक, हमने एक कंचे के लिए एक लिख दिया, दो के लिए यहाँ पे दो लिख दिया, तीन के लिए यहाँ पे तीन लिख दिया, चार के लिए यहाँ पे हमने चार लिख दिया। अब हम इन सबको जोड़ लेंगे, ठीक है। तो जोड़ो, एक और दो कितने हो गए? एक और दो हो गए तीन, वेरी गुड। और तीन में तीन जोड़ेंगे तो कितने हो गए? तीन और तीन, तीन और तीन आप जोड़ भी सकते हो छः, और तीन दूनी छः भी कर सकते हो, तो छः हो गए। और छः में चार जोड़ा हमने तो आ गया हमारा दस। तो कंचों की कुल संख्या कितनी है? दस। सारे के सारे अगर कंचों को हम मिला देंगे तो वो दस हो जाएंगे, ठीक है। समझ आया आपको? चलो ठीक है, बहुत अच्छी बात है, समझ आया तो। अच्छा, ये देखो जमा क्या है, जमा क्या होता है? किसी चीज़ को जमा करना, जमा का मतलब होता है इकट्ठा करना, है ना, इकट्ठा करना, या फिर आप बोलो इसको एक साथ रखना, या फिर कोई बोले कुल कितने हैं, मतलब टोटल कितने हैं, इस तरीके से भी बोल सकते हो, या फिर कुल बोल दो, कुल, और कुछ मत बोलो, टोटल, ठीक है। जमा, जमा यानी कि इकट्ठा, तो वही है। आगे की ओर गिनती करना, तो इन सबको हम क्या बोलते हैं, इन सबको मिलाकर हम बोलते हैं जमा। इसने पूछा है जमा क्या है, तो उसके आंसर में ये उत्तर आ गए, ठीक है। आपको समझ आया जमा क्या होता है? किसी चीज को जोड़ना, इकट्ठा करना, एक साथ रखना, कुल कितने बताना, या आगे की तरफ गिन के उसको जोड़ना, ठीक है। चलिए अब ये देखो, ये बैठा है अपना होमवर्क करने। तो इसको क्या होमवर्क करना है? कॉलम में लिखे हैं और लिखें और उनको जमा करें। ये दो संख्या हैं आपके हमारे सामने, सात दो नौ पाँच छः छः दो चार पाँच जीरो, चाहे आप English में पढ़िए seven two nine five six six two four five zero. तो इन दोनों को हमें ऊपर नीचे करके लिख लो इस तरीके से और अब इसको ऐड करते हैं। चलो ऐड करते हैं। सिक्स में जीरो जुड़ी यानी कि छः में जीरो जुड़ी तो छः हो गए, क्योंकि जीरो तो कुछ होता नहीं, छः और जीरो छः। पाँच में पाँच जोड़ा तो पाँच और पाँच दस होते हैं, दस की हमने लिख दी जीरो, ठीक है, दस की यहाँ पे जीरो आ गई और एक कैरी फॉरवर्ड हो गया, एक हासिल के लिए ले लिया, ठीक है ना, क्योंकि जीरो को तो हम लिख दिया और एक जो बचा वो हमने यहाँ पे इसको ऐड करना है, ठीक है। तो ए नौ और चार होते हैं तेरह, तेरह में एक जुड़ गया तो कितना हो गया चौदह, चौदह का लिख दिया चार, है ना। नाइन और फोर थर्टीन होती है, थर्टीन प्लस वन फोर्टीन, तो फोर्टीन का फोर लिख दिया। फिर से हमने कैरी ले लिया क्या, एक, है ना, यहाँ तक हो गया। अब फिर से हमने एक कैरी लिया तो दो और दो चार होते हैं, चार में एक जोड़ दिया तो ये हो गया पाँच, ठीक है। अब देखो अब तो कुछ कैरी नहीं लिया जाएगा क्योंकि पाँच था, पाँच ही लिख दिया। अब ये सात और छः को जोड़ लो तो सात और छः होते हैं तेरह, तो इस तरीके से हम करते हैं जोड़, ठीक है। चलो अब ये तो आपको पता चल गया। अब ये देखते हैं ये क्या प्रश्न है। एक गांव में तीन हजार सात सौ छियासी पुरुष हैं, मतलब कि three thousand seven hundred eighty six male, है ना। और महिलाएं कितनी हैं, औरतें कितनी हैं, three thousand six hundred seventy two, छत्तीस सौ बहत्तर, ठीक है। और बच्चे कितने हैं, पंद्रह सौ आठ, यानी कि one thousand five hundred eight बच्चे हैं। तो गांव की कुल जनसंख्या ज्ञात कीजिए। तो बताओ कि गांव में टोटल सब कितने हैं, अगर आदमियों को, औरतों को और बच्चों को सबको जोड़ दें तो देखो हमने जोड़ लिया, पुरुषों की कुल संख्या लिख ली, महिलाओं की कुल संख्या लिख ली और बच्चों की कुल संख्या लिख ली, और जैसे हमने यहाँ पे जोड़ा था वैसे ही जोड़ दिया। छः और दो आठ और आठ सोलह का छः का हासिल लगा एक, आठ और सात पंद्रह और एक हासिल का जुड़ के हो गए सोलह का छः का हासिल फिर से एक लग गया, सात और छः तेरह और पाँच अट्ठारह और एक हो गया हासिल का जुड़ के उन्नीस और एक फिर से हासिल लग गया, तीन और तीन छः और एक सात और एक आठ। तो ये हो गया हमारा इस प्रश्न का उत्तर। तो गांव में कुल जनसंख्या है आठ हजार नौ सौ छियासठ, ठीक है। चलिए अब हमें करना है काम, तो करो अब कॉलम में लिखें और जमा करें। अब इसको आपको कॉलम में लिखना है, मतलब कि ऊपर नीचे लिखना है, five four one six five four, ठीक है, इस तरीके से लिखना है। देखो कैसे लिखना है बच्चों, यहाँ पे देखो आप, ये रहा पहला क्वेश्चन आपका। फाइव फोर वन और सिक्स फाइव फोर को हम जमा करेंगे तो हमारा आंसर आएगा वन वन नाइन फाइव। जोड़ लो, वन और फोर मिलके हो गए पाँच, एक और चार पाँच हो गए, पाँच और चार नौ हो गए और छः पाँच ग्यारह हो गए, ठीक है।
दूसरा क्वेश्चन इसमें था कि इसको कॉलम में लिखना है आठ हज़ार पाँच सौ इकतालीस को और पाँच हज़ार चार सौ सतासी को। तो ये लिख दिया हमने ये और इसके नीचे लिख दिया ये और इन दोनों को जोड़ दिया सात और एक आठ, चार और आठ बारह का दो का हासिल लगा एक, पाँच चार नौ और एक दस की जीरो हासिल लगा एक, आठ पाँच तेरह और एक चौदह। तो ये हो गया इसका उत्तर, ठीक है, ये इस क्वेश्चन का उत्तर हो गया। आप देखते हैं तीसरा क्वेश्चन क्या है। तीसरा क्वेश्चन उन्होंने पूछा है, सॉरी प्रश्न नंबर इसमें पहले का ही तीसरा है, बारह हजार पाँच सौ पैंतालीस और पैंतालीस हजार आठ सौ पंद्रह को जोड़ के बताओ। तो ये देखो ये जोड़ दिया हमने बारह हजार पाँच सौ पैंतालीस और पैंतालीस हजार आठ सौ पंद्रह जुड़ के होते हैं अट्ठावन हजार तीन सौ साठ, ठीक है। इसको ऐसे ही जोड़ना है जैसे वो दो जोड़े हैं, ठीक है। ये आपको खुद से करना है, इसको चीटिंग मत करना, खुद से करना है आपको ये। चलिए अब ये भी क्वेश्चन आप खुद करना बच्चों। देखो एक आदमी ने एक पेड़ से कितने आम तोड़े, चार सौ पैंतीस, दूसरे पेड़ से तोड़े चार सौ पचास और तीसरे पेड़ से तोड़े दो सौ पचानवे। कितने आम थे ना, चलो खाने चलें। चलो पहले सवाल कर लो, पेड़ों से तोड़े गए आमों की कुल संख्या बताओ। तो ये तीनों पेड़ों के आमों को हमें जोड़ना है क्योंकि हमसे पूछी है कुल संख्या। तो जहाँ पे कुल जमा या कुल कितने कुल आ जाता है तो हम क्या करते हैं, सबको जोड़ देते हैं। तो हमने एक पेड़ से तोड़े गए आम लिख लिए चार सौ पैंतीस, दूसरे पेड़ से तोड़े इतने चार सौ पचास, तीसरे पेड़ से तोड़े इतने, और हमने सबको इनको पेड़ों से तोड़े गए कुल आमों की संख्या हम तीनों को जोड़ देंगे। आज जोड़ने के लिए हम क्या करेंगे, इनको कॉलम में लिख लेंगे, ये लिख लिया, ये लिख लिया, ये लिख लिया और इन सबको जोड़ के ये आ गया आंसर। और इसको बच्चों आप खुद करोगे, ठीक है, ये तो मैंने आपको बताया है और बाद में वीडियो चला के आंसर चेक करोगे, ठीक है। इसको आपको अपनी ईमानदारी से करना है, ठीक है बच्चों। तो ये थी आज की आपकी मैथ की बहुत ही इजी वीडियो और अगली वीडियो लेकर मैं फिर आऊँगी आपके लिए बच्चों। तब तक आप वीडियो को लाइक कर दो अगर अभी तक लाइक नहीं करी है, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना अगर आप नए आए हैं, और बच्चों अपने सारे दोस्तों को भेजना सिक्स क्लास में जो भी पढ़ते हैं, चाहे वो किसी भी स्कूल में है। और बच्चों अपना एक प्यारा सा कमेंट जरूर छोड़ा करो, करा करो कि आपको वीडियो से हेल्प मिली है कि नहीं मिली है। चलिए थैंक यू.